तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज का ये वीडियो जो है ना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आज के इस वीडियो में बात होने वाली है शिक्षा के ऊपर। जी हाँ, जो आप शिक्षा ले रहे हैं, ग्रहण कर रहे हैं, जिस समुदाय में आप रह रहे हैं, जिस स्कूल में आप काम कर रहे हैं, जिस स्कूल में आप पढ़ते हैं, या फिर जिस व्यवसाय में आप लगे हुए हैं, या फिर जिस परिवार में आप रहते हैं, जिस भी क्षेत्र में आप रहते हैं, वहाँ के लोग जो आपको शिक्षा देते हैं, क्या असल मायने में शिक्षा का वही अर्थ है? क्या वो सही शिक्षा आपको दे रहे हैं? शिक्षा का अर्थ क्या होता है? हमारे ज़िंदगी में शिक्षा का महत्व क्या है? शिक्षा का कार्य क्या है हमारी ज़िंदगी में? असल मायने में शिक्षा कहते किसे हैं? इन सभी सवालों का जवाब आज के इस वीडियो में आप लोगों को मिल जाने वाला है। ठीक है, तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता चल गया होगा कि आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास के हिंदी का चैप्टर नंबर थर्टीन पढ़ने वाले हैं। तेरहवां चैप्टर है, जो कि गद्यखंड का ये लास्ट चैप्टर है और शिक्षा पर ले जाकर ये मतलब गद्यखंड को कंप्लीट कर दिया जा रहा है, ख़त्म कर दिया जा रहा है। तो शिक्षा पर पूरी डिस्कस होने वाली है आज के इस वीडियो में। अगर आप लोग स्टूडेंट हैं तो आप लोग के लिए तो पढ़ना ज़रूरी ही है, मतलब पूरे चैप्टर को समझना ज़रूरी है क्योंकि आप लोग को एग्ज़ाम देना है। लेकिन अगर आप स्टूडेंट नहीं भी हैं तो भी ये वीडियो आप लोगों के लिए अत्यंत आवश्यक है। पूरा अंत तक देखिएगा और शिक्षा को समझिएगा कि क्या सच में जो आप अभी तक शिक्षा का जो अर्थ समझ रहे थे, क्या शिक्षा का वही अर्थ होता है? क्या है असल मायने में शिक्षा का अर्थ? शिक्षा हमारे ज़िंदगी में किस तरह कार्य करता है, महत्व क्या है, अहमियत क्या है? इन सभी सवालों का जवाब इन सभी टॉपिक के ऊपर आज के इस वीडियो में डिस्कस होने वाला है। पूरा डिस्कस शिक्षा के ऊपर होगा। ठीक है, चैप्टर का नाम ही है शिक्षा और इस चैप्टर के जो राइटर है वो है जे कृष्णमूर्ति। मतलब जो हम लोग अपने आधार पर शिक्षा को समझते हैं, क्या मतलब सिर्फ डिग्री हासिल कर लेना, नौकरी पा लेना, टॉप टॉपर बन जाना, यही शिक्षा है? स, मतलब अच्छे अच्छे पोस्ट पर चले जाना, ओहदे प्राप्त कर लेना, क्या यही शिक्षा है कि शिक्षा का कोई दूसरा अर्थ होता है? इस वीडियो में आप लोग जानेंगे। और यहाँ तक कि जे कृष्णमूर्ति अपने हिसाब से, मतलब उनके मतलब सोच और विचार के आधार पर ये बताए हैं कि शिक्षा का अर्थ क्या होता है। मतलब आप इस वीडियो में, इस चैप्टर में जानेंगे कि हम लोग जो शिक्षा का अर्थ समझते हैं, असल मायने में वो शिक्षा है कि जे कृष्णमूर्ति जो बता रहे हैं ये अपने सोच और विचार के आधार पर क्या वो शिक्षा है। इस चैप्टर में आप लोगों को यही जानना है। ठीक है, तो जे कृष्णमूर्ति इस चैप्टर में अपने हिसाब से शिक्षा का अर्थ बताए हैं, शिक्षा का कार्य और महत्व बताए हैं। ठीक है, और याद रखिएगा जे कृष्णमूर्ति जो है ना, ये भाषण दिए थे शिक्षा के ऊपर। किसी जगह पर भाषण दिया जाता है ना, स्पीच दिया जाता है, तो वो भाषण दिए थे और उसी भाषण को बिल्कुल हूबहू आप लोगों के बुक में प्रिंट कर दिया गया है। यानी कि ये चैप्टर कोई कविता नहीं है, ना ही ये चैप्टर कोई कहानी है और ना ही ये कोई निबंध है। ये चैप्टर क्या है, एक संभाषण है। यानी कि जे कृष्णमूर्ति द्वारा ये भाषण दिया गया था शिक्षा के ऊपर और उसी भाषण को हूबहू आप लोगों के बुक में लिख दिया गया है और उसी भाषण को आज के इस वीडियो में, आज के इस चैप्टर में आप लोगों को पढ़ना है। ठीक है, तो चलिए मैं थोड़ा मोटिवेशन बढ़ाने के लिए बुक को ले लेती हूँ हाथ में, क्योंकि एक एक लाइन में पढ़कर उसका अर्थ समझाऊंगी। और जिस तरह मतलब जे कृष्णमूर्ति भाषण दिए थे, अगर उसी तरह भाषण देकर अर्थ को समझाऊंगी तो और बेहतर तरीके से आप लोगों को समझ में आएगा। ठीक है, वीडियो बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन से भरपूर होने वाला है, ठीक है ना। तो अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा, ठीक है। और इस चैप्टर में जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो सारा मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ। सबसे पहले तो बात की गई है शिक्षा का क्या अर्थ है, फिर जीवन क्या है, फिर मेधा शक्ति क्या है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते चले जाएंगे इन सभी टॉपिक को मैं आप लोग को कवर कराते चली जाऊँगी, ठीक है। मतलब बोर्ड पर बताते चले जाऊँगी कि हाँ अब ये पॉइंट आ रहा है, ठीक है। तो देखिए स्टार्टिंग कैसे किया गया है भाषण का। जे कृष्णमूर्ति स्टार्ट किए हैं लोगों से सवाल पूछकर। यदि आपने कभी अपने आप से यह पूछा हो कि शिक्षा का अर्थ क्या है तो यह मेरे लिए सचमुच आश्चर्य की बात होगी। जे कृष्णमूर्ति स्पीच की शुरुआत लोगों से सवाल पूछकर, प्रश्न पूछकर कर रहे हैं कि अगर आप लोग अपने आप से ये सवाल किए हों, ये सवाल पूछे हों कि शिक्षा का अर्थ क्या है, तो ये सचमुच मेरे लिए आश्चर्य की बात होगी। आप विद्यालय क्यों जाते हैं, आप विविध विषय क्यों पढ़ते हैं, यानी कि अलग अलग प्रकार के सब्जेक्ट को क्यों पढ़ते हैं, क्यों आप परीक्षाएं उत्तीर्ण करते हैं, क्यों आप एग्ज़ाम पास करते हैं और ऊंचा स्थान प्राप्त करने के लिए दूसरों के साथ स्पर्धा करते हैं, यानी कि ऊंचा स्थान प्राप्त करने के लिए दूसरों से कंपटीशन करते हैं। आखिर क्या अर्थ है इस तथाकथित शिक्षा का, यह सब कुछ क्या है? आखिर इस तथाकथित शिक्षा शब्द का अर्थ क्या है, ये सब कुछ क्या है? यह सचमुच अत्यधिक महत्वपूर्ण प्रश्न है, केवल विद्यार्थियों के लिए ही नहीं अपितु माता-पिता के लिए, शिक्षकों के लिए और उन समस्त व्यक्तियों के लिए जो इस वसुधा से प्रेम करते हैं। बोला जा रहा है, भाषण दे रहे हैं जे कृष्णमूर्ति और बोल रहे हैं लोगों को कि यह सचमुच अत्यधिक महत्वपूर्ण प्रश्न है, सिर्फ विद्यार्थी, सिर्फ स्टूडेंट के लिए नहीं बल्कि पेरेंट्स के लिए भी, यानी कि माता-पिता के लिए भी, शिक्षकों के लिए भी और उन समस्त व्यक्तियों के लिए भी जो इस वसुधा से प्रेम करते हैं। शिक्षित होने के लिए हम संघर्ष क्यों करते हैं? हम कुछ परीक्षाएं उत्तीर्ण कर लें, किसी उद्योग में लग जाए, क्या शिक्षा का बस इतना ही कार्य है? अथवा शिक्षा का कार्य है कि वह हमें बचपन से ही जीवन की संपूर्ण प्रक्रिया समझने में सहायता करे। क्या कुछ परीक्षाएं पास कर लेना, किसी उद्योग में लग जाना, किसी व्यवसाय में लग जाना, क्या बस शिक्षा का इतना ही कार्य है? या फिर शिक्षा का कार्य ये है कि वो अपने वह हमें बचपन से ही जीवन की संपूर्ण प्रक्रिया समझने में सहायता करे। यहाँ पर अब आप लोगों को जवाब मिल जाएगा कि शिक्षा का असल मायने में अर्थ क्या होता है। शिक्षा का अर्थ होता है जीवन के सत्य से, जीवन की जो भी सच्चाई है, जीवन की सच्चाई, जीवन के सत्य से अपने आप को परिचित कराना। शिक्षा हमारी सहायता करता है जीवन की संपूर्ण प्रक्रिया को समझने में। अभी आप लोग को पता चलेगा, जैसे जैसे चैप्टर आगे मैं पढ़ते चली जाऊंगी ना, धीरे धीरे आप लोग को समझ में आएगा। हो सकता है कि अभी आप लोग को समझ में ना आए कि असल मायने में शिक्षा का अर्थ क्या होता है, लेकिन जैसे जैसे चैप्टर आगे बढ़ता चला जाएगा आप लोग को समझ में आएगा, हर एक चीज़, हर एक पॉइंट समझ में आएगा।
देखिए आगे बोल रहे हैं भाषण में जे कृष्णमूर्ति कि कुछ उद्योग करना और अपनी जीविका कमाना ज़रूरी है, लेकिन क्या यही सब कुछ है? कुछ उद्योग करना, अपनी जी मतलब अपने खर्चे चलाने के लिए कुछ जीविका कमाना मतलब पैसे कमाना ज़रूरी है, लेकिन क्या यही सब कुछ है? क्या हम केवल इसीलिए शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं? निसंदेह केवल उद्योग या कोई व्यवसाय ही जीवन नहीं है। जीवन बड़ा अद्भुत है, यह असीम और अगाध है, यह अनंत रहस्य को लिए हुए है। यह एक विशाल साम्राज्य है जहां हम मानव कर्म करते हैं और यदि हम अपने आप को केवल आजीविका के लिए तैयार करते हैं तो हम जीवन का पूरा लक्ष्य ही खो देते हैं। जीवन का अर्थ आप लोगों को क्या पता चला? जीवन क्या है? तो जीवन बड़ा ही अद्भुत है, यह असीम है जिसकी कोई सीमा नहीं है, यह अगाध है, अनंत रहस्य को लिए हुए है। ये जीवन जो है ना एक विशाल साम्राज्य है जहाँ हम मानव अपना जीवन मतलब हम मानव जो है अपना मानव कर्म करते हैं। और यदि हम अपने आप को केवल आजीविका के लिए तैयार कर रहे हैं ना, तो समझिए कि हम जीवन के पूरे लक्ष्य को ही खो देते हैं। कुछ परीक्षाएं उत्तीर्ण कर लेने यानी कि कुछ परीक्षाएं पास कर लेने, गणित, रसायन शास्त्र अथवा अन्य किसी विषय में प्रवीणता प्राप्त कर लेने की अपेक्षा जीवन को समझना कई ज़्यादा कठिन है। परीक्षाएं उत्तीर्ण कर लेने या फिर मैथ को बना लेना, मैथ को समझ लेना, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, फिज़िक्स, इन सभी सब्जेक्ट को समझ लेने से और भी ज़्यादा कठिन, कई गुना कठिन है जीवन के सत्य को समझना, पूरी जीवन की प्रक्रिया को समझना। अतः हम चाहे शिक्षक हो या विद्यार्थी, हमें अपने आप से यह पूछना आवश्यक नहीं है कि हम क्यों शिक्षित कर रहे हैं अथवा शिक्षित हो रहे हैं। चाहे हम शिक्षक हो या फिर विद्यार्थी हो, क्या हमें अपने आप से ये सवाल नहीं करना चाहिए कि हम शिक्षित क्यों कर रहे हैं या फिर शिक्षित क्यों हो रहे हैं? अगर आप विद्यार्थी हैं तो आपको अपने आप से ये सवाल करना चाहिए कि हम शिक्षित क्यों हो रहे हैं, और अगर हम शिक्षक हैं तो हमें अपने आप से ये सवाल पूछना चाहिए कि हम शिक्षित बच्चों को क्यों कर रहे हैं। जीवन कितना विलक्षण है। ये पक्षी, ये फूल, ये वैभवशाली वृक्ष, ये आसमान, ये सितारे, ये सरिताएं, ये मत्स्य, ये सब हमारा जीवन है। ये सब कुछ, ये पक्षी, ये फूल, ये ये वैभवशाली वृक्ष, ये आसमान, ये सितारे, ये सरिताएं, ये सब कुछ क्या है? ये सब हमारा जीवन है। जीवन दीन है, जीवन गरीब है, जीवन अमीर भी। जीवन समुदाय, जातियों, देशों का पारस्परिक सतत संघर्ष है। जीवन ध्यान है, जीवन धर्म है, जीवन गुण है, जीवन मन की प्रच्छन्न वस्तुएं हैं। ईर्ष्याएं, महत्वाकांक्षाएं, वासनाएं, भय, सफलताएं, चिंताएं, ये सब कुछ क्या है? ये सब कुछ जीवन है। केवल इतना ही नहीं अपितु इससे कई ज़्यादा ये सब कुछ क्या है? ये सब कुछ जीवन है। लेकिन बहुधा हम अपने आप को जीवन के केवल एक छोटे से कोने को समझने के लिए ही तैयार करते हैं। दुख इस बात का है ना कि ये सब कुछ क्या है? ये जीवन की प्रक्रिया को समझना, इस पूरे जीवन की प्रक्रिया में ये सब कुछ आता है। जीवन दीन है, जीवन क्या है, अमीर है, जीवन मन की प्रच्छन्न वस्तुएं हैं, ईर्ष्या, महत्वाकांक्षाएं, वासनाएं, भय, सफलताएं, चिंताएं, ये सब क्या है? जीवन है। लेकिन दुख इस बात का है कि हम जीवन के केवल एक छोटे से कोने को समझने के लिए ही तैयार रहते हैं। हम कुछ परीक्षाएं उत्तीर्ण कर लेते हैं, कोई उद्योग ढूंढ लेते हैं, मतलब कोई उद्योग ढूंढ लेते हैं, कोई परीक्षाएं पास कर लेते हैं, हम विवाह कर लेते हैं, बच्चे पैदा कर लेते हैं और इसी प्रकार अधिकाधिक यंत्रवत बन जाते हैं। क्या यही जीवन है? ये सब क्या है? ये सिर्फ जीवन का एक छोटा सा कोना है और इसी में हम खुश रहते हैं। जीवन के एक छोटे से कोने को ही समझकर और इसी को हम पूरा जीवन मान लेते हैं। हम मानते हैं कि सिर्फ परीक्षाएं पास कर लो, उसके बाद से कोई उद्योग ढूंढ लो, फिर शादी कर लो, विवाह कर लेने के बाद बच्चे पैदा कर लो, उसके बाद से इसी तरह बूढ़े हो जाओ, मर जाओ। क्या यही जीवन है? हम बस जीवन के एक छोटे से कोने को जीवन समझते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। हम सदैव जीवन से भयाकुल, चिंतित और भयभीत बने रहते हैं। अतएव शिक्षा का कार्य है कि वह संपूर्ण जीवन की प्रक्रिया को समझने में हमारी सहायता करे, न कि हमें केवल कुछ व्यवसाय या ऊंची नौकरी के योग्य बनाए। यहाँ पर बोला जा रहा है, जय कृष्णमूर्ति बोल रहे हैं कि शिक्षा का कार्य होता है कि जीवन की संपूर्ण प्रक्रिया को समझने में हमारी सहायता करे, न कि हमें कुछ व्यवसाय या फिर ऊंची नौकरी के योग्य बनाए। सिर्फ कुछ परीक्षाएं पास कर लेना, नौकरी ले लेना, विवाह कर लेना, बच्चे पैदा कर लेना, बूढ़ा हो जाना, फिर मर जाना, ये जीवन नहीं है। ये जीवन का एक छोटा सा कोना है जिसको हम इंसान पूरा जीवन समझ लेते हैं। पूरे जीवन की प्रक्रिया को समझने के लिए शिक्षा हमारी मदद करती है। अब आगे देखिए क्या बोल रहे हैं, क्या होगा हम सब के साथ जब हम प्रौढ़ हो जाएंगे। क्या आपने कभी सोचा भी है कि आप बड़े होने पर क्या करने वाले हैं? क्या आपने कभी सोचा है कि आप बड़े होकर क्या बनेंगे, क्या करने वाले हैं? ज़्यादा से ज़्यादा संभावना तो यही है कि आप बड़े होने पर विवाह करेंगे और इससे पहले कि आप यह ज्ञात कर सके कि आप कहाँ हैं, आप माता या फिर पिता बन जाएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा आप मतलब क्या करेंगे, विवाह करेंगे बड़े होने पर, और उससे पहले आप ज्ञात करें, ये सोचें कि हम कहाँ हैं, तब तक तो आप माता या फिर पिता बन जाएंगे। तब आप किसी व्यवसाय या रसोई घर से बंध जाएंगे और वही आप क्रमशः क्षीण होते रहेंगे और वहीं पर आपका अस्तित्व धीरे धीरे खत्म होता रहेगा। क्या इसी प्रकार का होने वाला है आपका जीवन? क्या आगे चलकर आपका जीवन इसी प्रकार होने वाला है? क्या आपने स्वयं से यह कभी पूछा भी है? क्या आपको यह प्रश्न नहीं पूछना चाहिए? मानो आप एक सुसंपन्न परिवार के हैं, आपकी प्रतिष्ठा पहले से ही सुरक्षित है। माना कि आप क्या है, सुसंपन्न परिवार के हैं, आपकी प्रतिष्ठा जो है ना सुरक्षित है, आपके जो पिता है आपको आरामदायक कार्य दे देंगे, आप बड़ी शान से विवाह कर लेंगे, फिर भी तो आप क्षीण होंगे, नष्ट होंगे। क्या आप ये देख रहे हैं?
माना कि आप एकदम खुशहाल परिवार में पैदा हुए हैं, सुसंपन्न परिवार है, आपके पिता का कोई फैक्ट्री है, कोई व्यवसाय है, एकदम आरामदायक काम आपके पिता आपको दे देंगे और फिर आप बड़ी शान से विवाह कर लेंगे, लेकिन फिर भी तो आप क्षीण होंगे ना, फिर भी आप नष्ट होंगे, आपका अस्तित्व धीरे धीरे मिटता चला जाएगा। निश्चित रूप से शिक्षा व्यर्थ साबित होगी यदि वह आपको इस विशाल और विस्तीर्ण जीवन को, इसके समस्त रहस्य को, इसकी अद्भुत रमणीयताओं को, इसके दुखों और हर्षों को समझने में सहायता न करे। निश्चित रूप से शिक्षा व्यर्थ माना जाएगा, व्यर्थ साबित होगी। कब? जब ये शिक्षा आपको इस विशाल विस्तीर्ण जीवन को और इस जीवन में जो छिपे रहस्य है और इस जीवन की अद्भुत रमणीयताओं को, दुखों और हर्षों को समझने में सहायता ना करे ना, तब शिक्षा को व्यर्थ माना जाएगा। लेकिन शिक्षा का कार्य ही है कि जीवन की संपूर्ण प्रक्रिया को समझाए, समझाने में आपकी मदद करे, सहायता करे। भले ही आप ढेरों उपाधियां प्राप्त कर लें और अपने नाम के आगे इनकी कतार लगा लें, चाहे बहुत ऊंचा व्यवसाय प्राप्त कर लें, लेकिन यह सब कुछ पा लेने के बाद क्या होगा? भले ही आप ढेरों उपाधियाँ प्राप्त कर लें, टॉपर आ जाए, नौकरी प्राप्त कर ले, कोई बड़ा पोस्ट ले ले और अपने नाम के आगे पीछे लंबी कतार लगा ले, डायरेक्टर लगा ले, director general, professor, principal, LLB वगैरह जो भी लगाना है आप अपने नाम के आगे पीछे लंबी कतार लगा ले, कोई बहुत बड़ा व्यवसाय प्राप्त कर ले, लेकिन यह सब कुछ पा लेने के बाद क्या होगा? ये सवाल अपने आप से कीजिए। ये सब कुछ पा लेने के बाद क्या होगा? यदि आपका मन ही इस पाने की प्रक्रिया में कुंठित, चिंतित और रुक्ष बन जाए तो फिर क्या अर्थ होगा इसे पाने का? इस पाने की प्रक्रिया में जो कुछ भी आप पाना चाहते हैं, इस पाने की प्रक्रिया में आपका मन ही कुंठित, चिंतित और रुच बन जाए तो फिर इसे पाने का अर्थ ही क्या होगा? क्या अर्थ रह जाएगा इससे पाने का? इसलिए आपको किशोर किशोरावस्था से ही खोजना होगा कि ये जीवन क्या है। इसीलिए इसीलिए आपको किशोरावस्था से ही खोजना होगा, ढूंढना होगा, पड़ताल करना होगा कि आखिर जीवन है क्या। और शिक्षा का क्या यह प्रमुख कार्य नहीं कि वह आप में उस मेधा का उद्घाटन करे जिससे आप इन समस्त समस्याओं का हल खोज सकें? क्या शिक्षा का यह कार्य नहीं कि आपके अंदर वो मेधा का उद्घाटन करे? क्या आप ये जानते हैं कि मेधा क्या है? ज़रूर आप लोगों के मन में ये सवाल आया होगा कि मेधा किसे कहते हैं और मेधा शक्ति है क्या चीज़, मेधा शक्ति क्या है और मेधा किसे कहते हैं, क्या आप जानते हैं? चलिए मैं बता देता हूँ, यानी कि जय कृष्णमूर्ति बता रहे हैं। निसंदेह यह मेधा वह शक्ति है जिससे आप भय और सिद्धांतों की अनुपस्थिति में स्वतंत्रता के साथ सोचते हैं ताकि आप अपने लिए सत्य की वास्तविकता की खोज कर सके। अब आप लोगों को पता चल गया होगा कि मेधा किसे कहते हैं। मेधा क्या है? मेधा वह शक्ति है, मेधा वह शक्ति है जिससे आप भय और सिद्धांत की अनुपस्थिति में, यानी कि आपके अंदर कोई भय नहीं हो, किसी चीज़ का भय नहीं हो, किसी चीज़ का डर नहीं हो, आपके आपके ऊपर कोई भी सिद्धांत नहीं लगाया हो, मतलब आपके ऊपर कोई रोक टोक ना हो, आप भय मुक्त होकर बिना भय के, बिना कोई रोक टोक के, बिना कोई सिद्धांत के स्वतंत्रता से सोचते हैं।
और स्वतंत्रता से सोचकर आप अपने लिए सत्य की यानी कि वास्तविकता की खोज करते हैं। उसी शक्ति को कहते हैं हम लोग मेधा, मेधा शक्ति। ठीक है, अब देखिए, यदि आप भयभीत हैं तो फिर आप कभी मेधावी नहीं हो सकेंगे। अगर आप डरे हुए हैं, आप आप किसी चीज़ से डरते रहते हैं तो समझिए कि आप मेधावी नहीं बन सकते हैं, क्योंकि मेधा इन, मेधावी इंसान वही बन सकता है जिसके अंदर भय ना हो, कोई भी परंपरा को वो तोड़ सके बिना किसी झिझक के, बिना किसी रुकावट के, कोई भी परंपरा को वो तोड़ सकता है बिना किसी भय के। मतलब जो भय मुक्त इंसान होता है ना, वही इंसान मेधावी बनता है। ठीक है ना। तो यदि आप भयभीत हैं तो फिर आप कभी भी मेधावी नहीं हो सकेंगे। किसी भी प्रकार की महत्वाकांक्षा, फिर चाहे वो आध्यात्मिक हो या सांसारिक, चिंता और भय को जन्म देती है। किसी भी प्रकार की महत्वाकांक्षा हो, जो भी आपका उद्देश्य हो, चाहे वो आध्यात्मिक हो या फिर सांसारिक, चिंता और भय को जन्म देती है। अतः यह ऐसे मन का निर्माण करने में सहायता नहीं कर सकती जो सुस्पष्ट हो, सरल हो, सीधा और दूसरे शब्दों में मेधावी हो। मतलब ये चिंता और भय कभी भी उस तरह के मन का निर्माण करने में सहायता नहीं कर सकती जो सुस्पष्ट हो, सरल हो, सीधा हो और मेधावी हो। मतलब इस तरह की चिंता और भय कभी भी इस तरह का मन का निर्माण नहीं करने देती है। आप जानते हैं कि बचपन से ही आपका ऐसे वातावरण में रहना अत्यंत आवश्यक है जो स्वतंत्रतापूर्ण हो। मैं लिखी भी हूँ कि बचपन से ही हमें स्वतंत्रतापूर्ण वातावरण में रहना आवश्यक है। आपको पता है कि बचपन से ही हमें ऐसे वातावरण में रहना अत्यंत आवश्यक है जो क्या हो, स्वतंत्रतापूर्ण हो, यानी कि उसमें ना ही कोई भय हो, ना ही कोई सिद्धांत हो, ना ही कोई परंपरा हो, आपके ऊपर कोई परंपरा थोपा गया हो। हम में से अधिकांश व्यक्ति जो जो बड़े होते हैं त्यों त्यों ज़्यादा भयभीत होते जाते हैं। हम जीवन से भयभीत रहते हैं, नौकरी के छूटने से, परंपराओं से, और इस बात से भयभीत रहते हैं कि पड़ोसी, पत्नी या पति क्या कहेंगे। हम मृत्यु से भयभीत रहते हैं। जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं वैसे वैसे हम भयभीत होते जाते हैं। हम जीवन से भयभीत रहते हैं, नौकरी छूटने से भयभीत रहते हैं, डरे रहते हैं, परंपराओं से डरते हैं और इस बात से भयभीत रहते हैं कि पड़ोसी, पत्नी या फिर पति, ये वो वो लोग क्या सोचेंगे। हम मृत्यु से भयभीत रहते हैं, मृत्यु से डरते हैं। हम में से अधिकांश व्यक्ति किसी ना किसी रूप में भयभीत है और जहाँ भय है वहाँ मेधा नहीं। हम में से अधिकांश व्यक्ति, ज़्यादातर लोग जो है ना, किसी ना किसी रूप में क्या है, भयभीत है, किसी ना किसी वजह से वो भयभीत है, डरे हुए हैं। और जिस इंसान के अंदर भय है उस इंसान में कभी मेधा जन्म ही नहीं ले सकती, यानी कि वह मेधा बन ही, मेधावी बन ही नहीं सकता। जहाँ भय है वहाँ मेधा नहीं। क्या यह संभव नहीं है कि हम बचपन से ही एक ऐसे वातावरण में रहें जहाँ भय ना हो, जहाँ स्वतंत्रता हो, मन चाहे कार्य करने की स्वतंत्रता नहीं, अपितु एक ऐसी स्वतंत्रता जहां आप जीवन की संपूर्ण प्रक्रिया को समझ सकें। क्या ऐसा संभव नहीं है कि हम बचपन से ही स्वतंत्र वातावरण में रहें? अब स्वतंत्रता किस चीज़ की? ऐसा नहीं कि, कि कोई भी कार्य कर लो, किसी भी काम को करने की स्वतंत्रता, जी नहीं। स्वतंत्रता इस बात की हो उस वातावरण में कि आप जीवन की पर, संपूर्ण प्रक्रिया को समझ सके। इस प्रकार मतलब इस तरह की स्वतंत्रता आपको मिली हो। हमने जीवन को कितना कुरूप बना दिया है। सचमुच जीवन के इस ऐश्वर्य की, इसकी अनंत गहराई और इसके अद्भुत सौंदर्य की धन्यता तो तभी महसूस कर सकेंगे जब आप प्रत्येक वस्तु के खिलाफ विद्रोह करेंगे, संगठित धर्म के खिलाफ, परंपरा के खिलाफ और इस सड़े हुए समाज के खिलाफ, ताकि आप एक मानव की भांति अपने लिए सत्य की खोज कर सकें। हमने अपने मतलब जीवन को किस तरह कुरूप बना दिया है और इस जीवन की गहराई को, अद्भुत सौंदर्य को तभी आप समझ सकेंगे जब आप विद्रोह करेंगे। किसके खिलाफ? प्रत्येक वस्तु के खिलाफ, ये संगठित धर्म के खिलाफ आप विद्रोह करेंगे, संगठित धर्म के खिलाफ, परंपराओं के खिलाफ, ये जो बहुत मतलब युगों युगों से परंपराएं चली आ रही हैं उसके खिलाफ जब आप विद्रोह करेंगे, इस सड़े हुए समाज के खिलाफ विद्रोह करेंगे, तभी आप अपने जीवन के सत्य की खोज कर पाएंगे। अनुकरण करना शिक्षा नहीं है। क्या यह सत्य नहीं? आपके माता पिता, आपके शिक्षक और आपके समाज ने जो कुछ कहा है उसे मान लेना बड़ा आसान है। यह जीवित रहने का सुरक्षित और आसान मार्ग है, लेकिन ऐसा जीवन जीवन नहीं है, क्योंकि इसमें भय है, हरास है, मृत्यु है। जिंदगी का अर्थ है अपने लिए सत्य की खोज, और यह तभी संभव है जब स्वतंत्रता हो, जब आपके अंतर में, यानी कि आपके अंदर, आपके अंतर में सतत क्रांति की ज्वाला प्रकाशमान हो। जो भी आपके माता पिता, आपके शिक्षक, आपके समाज के जितने भी लोग हैं, जो भी उन लोगों ने कहा आपने मान लिया, क्योंकि ये जीवित रहने का सुरक्षित तरीका है, क्योंकि आप इसी में सुरक्षित है, आसान लग रहा है आपको। जो भी आपके माता पिता बोले आपने मान लिया, जो भी परंपराएं बताएं आपके समाज के लोग, उस उन सभी बातों को आपने मान लिया। क्यों? क्योंकि ये आसान है, मानना आसान है और ये सुरक्षित भी है आपके लिए। लेकिन वाकई में ये जीवन कोई जीवन नहीं है। जिंदगी का अर्थ है, जीवन का अर्थ है अपने लिए सत्य की खोज। अपने लिए सत्य की खोज करो, और यह तभी संभव है जब आप स्वतंत्र हो, स्वतंत्रतापूर्ण वातावरण में रहे हो। आप किसी भी परंपरा को बिना भय के तोड़ सके, ये जानने के लिए कि जीवन की सच्चाई क्या है, क्या है जीवन का सत्य। ये अंदर से आपके अंदर मोटिवेशन होना चाहिए, तब आप जीवन के सत्य को समझ जाएंगे। अंदर से आप प्रोत्साहित हो, परंतु आपको इसके लिए कोई प्रोत्साहित ही नहीं करता, कोई भी आपको प्रोत्साहित नहीं करेगा, कोई भी आपको यह नहीं कहता है कि आप प्रश्न करें, स्वयं खोज कर देखें कि परमात्मा क्या है। कोई आपसे कहता है? नहीं कहता, क्योंकि यदि आप इस प्रकार विद्रोह करेंगे तो आप समाज के लिए खतरा बन जाएंगे। आपके माता पिता और आपका समाज चाहता है कि आप सुरक्षित रहें, और आप स्वयं भी यही चाहते हैं, आप भी यही चाहते हैं, आपके माता पिता यही चाहते हैं कि आप सुरक्षित रहें, इसलिए आप आवाज़ नहीं उठाते हैं, किसी परंपरा को तोड़ नहीं पाते हैं।
जीवन के सत्य की खोज नहीं कर पाते हैं, परमात्मा क्या है इसकी खोज नहीं कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि आप सुरक्षित रहना चाहते हैं, आपके माता पिता भी चाहते हैं सुरक्षित रहे, और इसीलिए आपको कोई प्रोत्साहित भी नहीं करता है, क्योंकि आप समाज के लिए खतरा बन जाएंगे अगर विद्रोह करेंगे तो। सुरक्षा में जीने का अर्थ है अनुकरण में जीना, अर्थात भय में जीना। अनुकरण का मतलब क्या? भय। अनुकरण में जीना यानी कि भय में जीना। तो सुरक्षा में जीने का अर्थ क्या है? अनुकरण में जीना अर्थात भय में जीना। सचमुच शिक्षा का यह कार्य है कि वह हमसे प्रत्येक, हम में से प्रत्येक को स्वतंत्रतापूर्ण वातावरण के निर्माण के लिए प्रेरित करे। शिक्षा का कार्य यह है कि वह हम में से प्रत्येक व्यक्ति को स्वतंत्रतापूर्ण वातावरण के निर्माण के लिए क्या करे? मोटिवेट करे, प्रेरित करे। क्या आप ये जानते हैं कि इसका क्या अर्थ है? यह निर्भयतापूर्ण वातावरण निर्माण करने का कार्य बड़ा ही कठिन है। क्या आप जानते हैं कि इसका अर्थ क्या है स्वतंत्रतापूर्ण वातावरण का? ये जो स्वतंत्रतापूर्ण वातावरण निर्माण करने का जो कार्य है ये बड़ा ही कठिन है, लेकिन हमें यह करना ही होगा, क्योंकि हम देखते हैं कि पूरा का पूरा विश्व ही अंतहीन युद्धों में जकड़ा हुआ है। पूरा का पूरा विश्व, सिर्फ अपने ही देश की बात नहीं हो रही है, पूरे विश्व की बात हो रही है। पूरा का पूरा विश्व ही अंतहीन युद्धों में जकड़ा हुआ है और इसके मार्गदर्शक बने हैं वे राजनीतिक जो सतत शक्ति की खोज में लगे हैं। और इसके मार्गदर्शक कौन बने हुए हैं? वो राजनीतिक जो सतत शक्ति की खोज में लगे हैं। यह दुनिया वकीलों, सिपाहियों और सैनिकों की दुनिया है। यह उन महत्वाकांक्षी स्त्री पुरुषों की दुनिया है जो प्रतिष्ठा के पीछे दौड़े जा रहे हैं और इसे पाने के लिए एक दूसरे के साथ संघर्षरत हैं। ये दुनिया किसकी दुनिया है? ये दुनिया वकीलों, सिपाही और सैनिकों की दुनिया है। ये उन महत्वाकांक्षी स्त्री और पुरुषों की दुनिया है जो प्रतिष्ठा के पीछे, इज्जत और प्रतिष्ठा के पीछे दौड़े जा रहे हैं और उसे पाने के लिए एक दूसरे से क्या है, संघर्षरत है, प्रयास कर रहे हैं, एक दूसरे से कंपटीशन कर रहे हैं। ठीक है, दूसरी ओर अपने अपने अनुयायी के साथ सन्यासी और धर्मगुरु हैं जो इस दुनिया में या दूसरी दुनिया में शक्ति और प्रतिष्ठा की चाह कर रहे हैं। मतलब इस दुनिया में तो ठीक है, लेकिन दूसरी दुनिया में भी ठीक है, धर्मगुरु लोग की बात हो रही है। और यह विश्व ही पूरा पागल है, पूर्णतः भ्रांत। ये पूरा विश्व जो है ना, पूरा का पूरा पागल है, पूर्णतः भ्रांत। यहाँ एक ओर साम्यवादी पूंजीपति से लड़ रहा है तो दूसरी ओर समाजवादी दोनों का प्रतिरोध कर रहा है। यहाँ प्रत्येक मनुष्य किसी ना किसी के विरोध में खड़ा है और किसी सुरक्षित स्थान पर पहुंचने के लिए प्रतिष्ठा, सम्मान, शक्ति व आराम के लिए संघर्ष कर रहा है। ये संपूर्ण विश्व ही परस्पर विरोधी विश्वासों, विभिन्न वर्गों, जातियों, पृथक पृथक विरोधी राष्ट्रीयताओं और हर प्रकार की मूढ़ता और क्रूरता में छिन्न भिन्न होता जा रहा है। और यह वही दुनिया है जिसमें रह सकने के लिए आप शिक्षित किए जा रहे हैं। ये वही दुनिया है जिसमें रहने के लिए आपको शिक्षित किया जा रहा है। सोचिए, आपको इस अभागे समाज के ढांचे के अनुकूल बनने के लिए उत्साहित किया जा रहा है। आपके माता-पिता आपसे यही चाहते हैं और आप स्वयं भी इसी में रहना चाहते हैं, इसी जो सड़े हुए समाज में आप रहना चाहते हैं, इसी अभागे समाज में आप रहना चाहते हैं।
तब शिक्षा का कार्य क्या है? अब बात आती है कि शिक्षा का कार्य क्या है। शिक्षा का कार्य ये तो पता चल गया, साधारणतः सुरक्षा में जीवन का अर्थ अनुकरण में जीना है, यानी कि सुरक्षा में जीने का अर्थ क्या है वो तो बहुत पहले ही मैं आप लोगों को बता चुकी थी, भय में जीना। अब बात आती है कि शिक्षा का कार्य क्या है। अब सुनिए शिक्षा का कार्य क्या है। क्या वह इस सड़े हुए समाज के ढांचे के अनुकूल बनने में आपको सहायता करे या आपको स्वतंत्रता दे? पूर्ण स्वतंत्रता। बताइए शिक्षा का कार्य क्या है? क्या ये जो समाज जिस तरह भी चल रहा है, पूरे विश्व के लोग जो है जिस तरह चल रहे हैं, क्या इसी ढांचे में आपको बदलने में मदद करे? इसी ढांचे के अनुकूल बनने में आपको सहायता करे शिक्षा, या फिर आपको स्वतंत्रता दे, पूर्ण स्वतंत्रता, कि आप एक भिन्न समाज का, एक नूतन विश्व का निर्माण कर सकें? बताइए इस समय शिक्षा का क्या कार्य होना चाहिए? हमें ऐसे ही स्वतंत्रता की आवश्यकता है, पूर्ण स्वतंत्रता हमें चाहिए ताकि हम जीवन के सत्य की खोज कर सकें। सुदूर भविष्य में नहीं अपितु इसी क्षण, अन्यथा हम सभी नष्ट हो जाएंगे। हमें इसी क्षण इस पर अपना कदम उठाना चाहिए। हमें अविलंब एक स्वतंत्रतापूर्ण वातावरण तैयार करना होगा ताकि आप उसमें रहकर अपने लिए सत्य की खोज कर सके, आप मेधावी बन सके, ताकि आप अपने अंदर सतत एक गहरी मनोवैज्ञानिक विद्रोह की अवस्था में रह सके। क्योंकि सत्य की खोज तो केवल वे ही कर सकते हैं जो सतत इस विद्रोह की अवस्था में रहते हैं, वे नहीं जो परंपराओं को स्वीकार करते हैं और उनका अनुकरण करते हैं। सत्य की खोज केवल वही व्यक्ति कर सकता है जिसके अंदर कोई भय ना हो, उस वो सतत हमेशा अनुकरण करते हैं। सत्य की खोज केवल वही व्यक्ति कर सकता है जिसके अंदर भय ना हो, वो सतत विद्रोह की अवस्था में रहे। ठीक है, वो व्यक्ति कभी भी सत्य की खोज नहीं कर सकता है जो परंपराओं को स्वीकार कर ले। परंपराएं जो बंदिशें होते हैं समाज में, नए नए परंपराएं जो युग युगों से चलती आ रही हैं, उन परंपराओं को स्वीकार कर ले। जैसे कि होता है ना कि घर के बाहर जा रहे हो किसी काम की वजह से, अपने जॉब या फिर जिस वजह से घर से बाहर जा रहे हो, तो रास्ते में कोई जानवर हो गया, बिल्ली हो गया, फिर कुत्ता हो गया, रास्ता काट दिया तो वापस लौट कर आ जाना चाहिए, या फिर जाना ही नहीं चाहिए, या फिर जाओ तो चप्पल फेंक कर जाओ। इस तरह होता है, तरह तरह के परंपराएँ बंदिशें होती हैं समाज का, शादी ब्याह में या फिर जो कुछ भी है, जैसा भी है। तो ये जो इंसान इस तरह की परंपराओं को स्वीकार कर लेगा, ठीक है, वो कभी भी सत्य की खोज नहीं कर सकता है। उन वो क्या है, वो अनुकरण में जीने लगते हैं, यानी कि भय में जीने लगते हैं, और वो कभी भी सत्य की खोज नहीं कर सकते हैं। आप सत्य, परमात्मा अथवा प्रेम को तभी उपलब्ध हो सकते हैं जब आप अविच्छिन्न खोज करते हैं, सतत निरीक्षण करते हैं और निरंतर सीखते रहते हैं। लेकिन आप भयभीत हैं तब आप ना तो खोज कर सकते हैं, ना निरीक्षण कर सकते हैं, ना सीख सकते हैं और ना गहराई से जागरूक ही रह सकते हैं। अतः निर्विवाद रूप से शिक्षा का यह कार्य है कि वह इस आंतरिक और बाह्य भय का उच्छेदन करे। यह भय जो मानव के विचारों को, उसके संबंधों और उसके प्रेम को नष्ट कर देता है, उस भय का उच्छेदन करना ही शिक्षा का कार्य है।
अपने आंतरिक और बाह्य भय को ख़त्म कीजिए, तभी आप मेधावी बनेंगे। ठीक है, यह पूछा जाता है यदि सभी व्यक्ति क्रांति करेंगे तो क्या विश्व में अराजकता नहीं फैल जाएगी? ये सवाल आता है कि अगर सभी व्यक्ति क्रांति करने लगे तो क्या विश्व में अराजकता नहीं फैल जाएगी? तो इसका भी जवाब दिए हैं। लेकिन क्या हमारा वर्तमान समाज इतना सुव्यवस्थित है कि यह प्रत्येक व्यक्ति द्वारा की गई क्रांति से अव्यवस्थित हो जाएगा? क्या अभी का हमारा समाज सुव्यवस्थित है? क्या अभी के समाज में अराजकता नहीं है कि प्रत्येक व्यक्ति द्वारा की गई क्रांति से समाज में अराजकता फैल जाएगी? अभी का हमारा जो समाज है ये तो खुद सुव्यवस्थित नहीं है, तो प्रत्येक व्यक्ति द्वारा की गई क्रांति से ये अव्यवस्थित कैसे हो जाएगा? अभी का समाज तो हमारा खुद अव्यवस्थित है, तो ये क्या अव्यवस्थित होगा? ये पहले से ही समाज में क्या है, अराजकता है। क्या प्रत्येक वस्तु सुंदर है इस समाज में, पवित्र है? क्या प्रत्येक व्यक्ति आनंद से, समृद्धि से, पूर्णता से जी पा रहा है? क्या व्यक्ति व्यक्ति में विरोध नहीं है? क्या चारों ओर महत्वाकांक्षा और प्रतिस्पर्धा नहीं है? अतः हमें सर्वप्रथम यह समझ लेना है कि विश्व में पहले से ही अराजकता है। आप ये समझ लीजिए कि समाज में, इस पूरे विश्व में क्या है, पहले से ही अराजकता है। आप कहीं से इसे सुव्यवस्थित ना समझ बैठे, कहीं से भी आप इस समाज को, इस पूरे विश्व को सुव्यवस्थित नहीं समझ बैठिएगा। कहीं कुछ शब्दों से आप स्वयं को मोहित न कर लें, चाहे भारत हो, चाहे यूरोप, चाहे अमेरिका हो, चाहे रूस, संपूर्ण विश्व ही नाश की ओर अग्रसर हो रहा है। यदि आप सचमुच इसका क्षय देखते हैं तो आपके लिए एक चुनौती है, चुनौती है कि आप इस ज्वलंत समस्या का हल खोजें। आप इस चुनौ इस चुनौती का उत्तर किस प्रकार देते हैं, ये बड़ा ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्या नहीं है? बिल्कुल है। यदि आप इसका उत्तर एक हिंदू अथवा एक बौद्ध या एक ईसाई या फिर एक साम्यवादी की भांति देते हैं, तब आपका यह प्रत्युत्तर ही नहीं होगा। आप इसका प्रत्युत्तर पूर्णता से तभी दे सकते हैं जब आप अभय हों। आप एक हिंदू या फिर एक साम्यवादी या फिर एक आप पूंजीपति की भांति ना सोचें, अपितु आप एक समग्र मानव की भांति इस समस्या का हल खोजने का प्रयत्न करें। अगर आप इन सभी सवालों का जवाब, इन सभी प्रश्न का उत्तर एक हिंदू, एक मुस्लिम या फिर एक बौद्ध, एक ईसाई या फिर एक साम्यवादी के भांति दे रहे हैं, तो समझिए कि आपका प्रत्युत्तर नहीं है। ये इसका जवाब, इसका उत्तर तभी आप पूर्ण रूप से दे सकेंगे जब आप अभय हो, आपके अंदर कोई भी डर ना हो, ना ही आप एक हिंदू हो, ना ही आप एक मुस्लिम हो, ना ही आप एक साम्यवादी हो, ना ही आप एक पूंजीपति हो। आप एक मनुष्य के तौर पर इसका जवाब दे, तब आपका ये जो उत्तर है प्रत्युत्तर माना जाएगा। ठीक है, आप इस समस्या का तब तक हल नहीं कर सकते जब तक कि आप स्वयं संपूर्ण समाज के खिलाफ क्रांति नहीं करते, इस महत्वाकांक्षा के खिलाफ विद्रोह नहीं करते जिस पर संपूर्ण मानव समाज आधारित है। जब आप स्वयं महत्वाकांक्षी नहीं हैं, परिग्रही नहीं हैं एवं अपनी ही सुरक्षा से चिपके हुए नहीं हैं, तभी इस चुनौती का प्रत्युत्तर दे सकेंगे, तभी आप नूतन विश्व का निर्माण कर सकेंगे। क्रांति करना, सीखना और प्रेम करना, ये तीनों पृथक पृथक प्रक्रियाएं नहीं हैं। जब आप वास्तव में सीख रहे होते हैं तब पूरा जीवन ही सीखते हैं। जब आप सच में वास्तव में सीख रहे होते हैं ना, तो पूरा जीवन भर सीखते हैं। तब आपके लिए कोई गुरु नहीं रह जाता। मैं लिखी भी हूँ, वास्तव में सीखने पर आपके लिए कोई गुरु नहीं रह जाता। जब आप रियल में, सच में, वास्तव में सीख रहे होते हैं ना, तो पूरा जीवन भर सीखते हैं। तब आपके लिए कोई गुरु इसलिए नहीं रह जाता क्योंकि आप प्रत्येक वस्तु से सीखते हैं। प्रत्येक वस्तु आपको सिखाती है। एक सूखी पत्ती, एक उड़ती चिड़िया, एक खुशबू, एक आंसू, एक धनी, वे गरीब जो चिल्ला रहे हैं, एक महिला की मुस्कुराहट, किसी का अहंकार, ये प्रत्येक वस्तु आपको सिखाती है। और इसीलिए हर चीज़ों से, प्रत्येक वस्तु से आप सीखते हैं और इसीलिए आपका कोई गुरु नहीं रह जाता, अतः कोई मार्गदर्शक नहीं, कोई दार्शनिक नहीं और कोई गुरु नहीं। तब आपका जीवन स्वयं आपका गुरु है और आप सतत सीखते रहते हैं। उस वक्त आपका कोई गुरु नहीं रह जाता क्योंकि हर चीज़ से, प्रत्येक वस्तु से आप सीखते हैं और उस वक्त आपका जीवन ही स्वयं आपका गुरु बन जाता है और आप सतत सीखते रहते हैं, पूरी ज़िंदगी भर सीखते हैं। आप जिस विषय का अध्ययन कर रहे हैं उसमें आपकी दिलचस्पी नहीं है। आप जिस विषय का अध्ययन कर रहे हैं ना, उसमें आपकी दिलचस्पी नहीं है, अतः आपके शिक्षक जो है ना, आपको ध्यान देने के लिए मजबूर करते हैं। लेकिन ध्यान का यह अर्थ कदापि नहीं है। ध्यान का आगमन तो अपने आप होता है जब आप किसी वस्तु में गहरी दिलचस्पी रखते हैं, जब आप उसके संबंध में प्रेम से खोजते हैं ताकि उसे आप पूर्णतः समझ सकें। उस समय आपका संपूर्ण मन, आपकी समग्र सत्ता उसी में रहती है। ठीक इसी भांति जिस क्षण आप गहराई से यह महसूस कर लेते हैं कि यदि आप महत्वाकांक्षी नहीं होंगे तो क्या हमारा ह्रास न होगा, अत्यंत महत्वपूर्ण है। महत्वाकांक्षा अच्छी है या बुरी, देखिए यहाँ पर बोर्ड पर भी मैं लिख दी हूँ, महत्वाकांक्षा अच्छी है या फिर बुरी, ये ना पूछते हुए सर्वप्रथम यह ज्ञात करें कि क्या महत्वाकांक्षी व्यक्ति अपना ही नाश नहीं कर रहा है। महत्वाका-, महत्वाकांक्षा जो है ये अच्छी है या फिर बुरी, ये ना पूछते हुए आप सबसे पहले ये पता लगाने की कोशिश करें, ये ज्ञात करें कि क्या महत्वाकांक्षी व्यक्ति अपना ही नाश नहीं कर रहा है। आप अपने आसपास देखें, उन व्यक्तियों का निरीक्षण करें जो महत्वाकांक्षी है। जब आप महत्वाकांक्षी होते हैं तब क्या घटित होता है? तब आप केवल अपने ही संबंध में सोचते हैं। क्या नहीं सोचते हैं? बिल्कुल सोचते हैं। महत्वाकांक्षी व्यक्ति सिर्फ अपने बारे में सोचता है। तब आप क्रूर बन जाते हैं और अन्य व्यक्तियों को एक ओर ढकेल देते हैं, क्योंकि आपको अपनी महत्वाकांक्षा जो पूरी करनी है, आपको बड़ा व्यक्ति जो बनना है।
ऐसा कर आप समाज में असफल और सफल व्यक्तियों के बीच में संघर्ष पैदा कर देते हैं। महत्वाकांक्षी व्यक्ति अपना महत्वाकांक्षा पूरा करने के लिए बाकी अन्य लोगों को ढकेल देता है एक ओर और निकलते चला जाता है। और इस तरह क्योंकि उसको अपनी महत्वाकांक्षा पूरा करना है, सफल व्यक्ति जो बनना है ना उसको, इसी वजह से, और इस तरह वो महत्वाकांक्षी व्यक्ति समाज में असफल और सफल व्यक्तियों के बीच संघर्ष पैदा कर देता है। इस प्रकार आप में और उन व्यक्तियों में जो आप ही की भांति महत्वाकांक्षी है, निरंतर युद्ध चलता रहता है। इस तरह आप में और आप ही की तरह जो दूसरे लोग महत्वाकांक्षी हैं उनमें युद्ध चलता रहता है, हमेशा युद्ध चलते रहता है। क्या इस संघर्ष से जीवन सृजनशील बन सकता है? क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं अथवा यह समझना आपके लिए बहुत ही कठिन है? बताइए, मेरी बात आप लोगों को समझ में आ रही है? क्या आप उस समय महत्वाकांक्षी रहते हैं जब आप सहज प्रेम से कोई कार्य सिर्फ कार्य के लिए करते हैं? क्या उस वक्त आप महत्वाकांक्षी रहते हैं जब आप सहज प्रेम के साथ कोई भी कार्य कार्य के लिए करते हैं? तब आप उस वक्त महत्वाकांक्षी नहीं रहते हैं। जब आप सहज प्रेम से कोई कार्य सिर्फ कार्य के लिए करते हैं, प्रेम से किसी भी चीज़ को ढूंढते हैं, कोई भी कार्य प्रेम से करते हैं, तब आप उस समय महत्वाकांक्षी रहते हैं? बताइए, क्या उस वक्त आप महत्वाकांक्षी रहते हैं? तो नहीं, उस वक्त आप महत्वाकांक्षी नहीं रहते हैं, क्योंकि आप प्रेम से उस कार्य को करते हैं, कार्य समझकर। जब आप कोई कार्य अपनी समग्रता से करते हैं, इसलिए नहीं कि उससे आप कहीं पहुंचना चाहते हैं, कोई लाभ उठाना चाहते हैं अथवा कोई ऊंचा परिणाम प्राप्त करना चाहते हैं, परंतु इसलिए कि उसके करने में आप प्रेम अनुभव करते हैं। अतः यह महत्वाकांक्षा नहीं है। है क्या? तब वहाँ कोई प्रतिस्पर्धा नहीं होती, तब आप प्रथम स्थान पाने के लिए कोई संघर्ष नहीं करते। अतः क्या शिक्षा का यह कार्य नहीं कि वह आपको यह खोजने में सहायता करे कि आप सचमुच कौन सा कार्य प्रेम से करना पसंद करते हैं, ताकि आप प्रारंभ से अंत तक वही कार्य करें जिसे आप बहुत अच्छा समझते हो और जो आपके लिए गंभीर अर्थ लिए हो, अन्यथा आप अंत तक अपने आप को अभागा समझते रहेंगे। सचमुच कौन सा कार्य आप प्रेम से करना चाहते हैं यह नहीं समझकर यदि आप कोई कार्य महज आदतन किए जाते हैं तो उस कार्य से आपको केवल उब, हरास और मृत्यु प्राप्त होती है। तब आपको बचपन से ही यह जान लेना अत्यंत आवश्यक है कि आप कौन सा कार्य सचमुच प्रेम से करना चाहते हैं। नूतन समाज के निर्माण के लिए यही एकमात्र मार्ग है। इसीलिए बचपन से ही हमें ये ढूंढना चाहिए कि हमें कौन सा कार्य पसंद है, मतलब कौन सा कार्य हम दिल से करेंगे, प्रेम से करेंगे, जिसमें हम उबे नहीं। क्योंकि जिस कार्य को हम अपने इच्छा से करते हैं, हम जिस कार्य को पसंद करते हैं करना, उस कार्य को जब हम करेंगे तो हम ज़िंदगी भर वो कार्य को करेंगे तो उगेंगे नहीं। लेकिन बिना समझे कि हमारे लिए कौन सा कार्य सही है, मतलब किस कार्य को करना हम चाहते हैं, अगर ये बिना समझे किसी भी कार्य को महज आदतन के लिए करते ही चले जा रहे हैं तो उस काम को करने से केवल आप उब जाएंगे, हरास होगा और लास्ट में आप मर जाएंगे, मृत्यु मिलेगी।
बहुत सारे लोग अपने बचपन में ही ये ढूंढने का प्रयास नहीं करते हैं कि वो किस काम में जाना चाहते हैं, किस काम में उनकी दिलचस्पी है। और शिक्षक, उनके माता पिता किसी और, मतलब बच्चा चाहता है कि हम सिंगर बने, लेकिन उसको पीट पीट कर पढ़ाया जाता है, math, sine theta, cos theta, tan theta पढ़ाया जाता है, पढ़ो ये ये पढ़ना है, तुम्हें इसी में जाना है। लेकिन बच्चे की फीलिंग नहीं देखी जाती है कि बच्चा किस कैटेगरी में ज़्यादा वो बुद्धिमान है, किस कैटेगरी में वो जाना चाहता है, किसमें उसका मन लग रहा है। जिसमें उसका मन लगे ना उसी में भेजिए, क्योंकि वो ज़िंदगी भर उसकी अपनी ज़िंदगी है। ज़िंदगी भर जिस काम में आप डालेंगे ज़िंदगी भर उसे करना होगा, तो क्यों ना उस उसको वही काम करने दिया जाए जिसमें उसकी दिलचस्पी हो। क्योंकि अगर बिना दिलचस्पी का कोई काम किया जाए सिर्फ आदतन आदतन के लिए, फिर पैसा कमाने के लिए, तो सिर्फ आप उससे उग जाएंगे, हरास होगा और मौत हो जाएगी। आप अपने माता पिता से पूछिए या फिर जितने भी नौकरी करने वाले लोग हैं जो खर्चा चलाते हैं उनसे पूछिए कि क्या आप इस काम से खुश हैं, तो उनका जवाब होगा नहीं। एक बार ज़रूर आप अपने पिता से ये सवाल कीजिएगा, पिताजी आप ये जो काम कर रहे हैं, काम करके जो पैसा कमाते हैं, खर्चा इस परिवार का चलाते हैं, क्या आप इस काम से खुश हैं? क्या आप इस काम में दिलचस्पी रखते हैं, खुशी से करते हैं काम? तो देखिए आपको जवाब उस वक्त आपके पिताजी पता है क्या देंगे, बोलेंगे कि खर्चा चलाना है, मजबूरी है, इसी वजह से मैं ये काम कर रहा हूँ, वरना तो मेरे इस काम में कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन फिर भी खर्चा चलाने के लिए, परिवार चलाने के लिए ये मैं काम कर रहा हूँ। पिताजी आपके बार बार उबे होंगे उस काम में, उनका बहुत हरास हुआ होगा, लेकिन फिर भी परिवार को चलाने के लिए उस काम को करते हैं। भले ही उन मतलब उस काम में उनकी दिलचस्पी नहीं है, लेकिन उनको करना पड़ता है। इसीलिए हर व्यक्ति को चाहिए, हर माता और पिता को चाहिए कि बचपन से ही अपने बच्चों को ये शिक्षा देना चाहिए कि वो जीवन के सत्य की खोज कर सके, वो ढूंढ सके कि वो किस काम में जाना, किस काम को करना पसंद करता है, ताकि वो ज़िंदगी में उस काम को करे ना तो उबे नहीं, उसका हरास ना हो। आपके पिताजी के साथ ऐसा हो गया, लेकिन कम से कम आप अपने साथ इस तरह नहीं कीजिए। आप ढूंढने की कोशिश कीजिए कि आपको किस काम में दिलचस्पी है और उसी काम में जाइए। ज़बरदस्ती किसी दूसरे कैटेगरी में जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि मैं डॉक्टर बनूं तो बेशक आप डॉक्टर बनिए। डॉक्टर की पढ़ाई करने में अगर आपको दिलचस्पी रहती है तो पढ़ाई कीजिए और डॉक्टर बनिए। अपने पिताजी से बोलिए कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ। अगर आपको आईएएस बनना है तो बोलिए पिताजी से मैं आईएएस बनना चाहता हूँ, मैं इसकी पढ़ाई करूँगा। जिस काम में दिलचस्पी हो वही कीजिए। और वही बात यहाँ पर बोला जा रहा है, जब हम अपनी पूरी शक्ति के साथ एक नूतन विश्व के निर्माण करने की आवश्यकता महसूस करते हैं, जब हमसे प्रत्येक व्यक्ति पुण्यता मानसिक और आध्यात्मिक क्रांति में होता है, तब हम अवश्य अपना हृदय, अपना मन और अपना समस्त जीवन इस प्रकार के विद्यालयों के निर्माण में लगा देते हैं जहां ना तो भय हो और ना तो उससे लगा फसाव हो।
बहुत थोड़े व्यक्ति ही वास्तव में क्रांति के जनक होते हैं। बहुत ही कम व्यक्ति, बहुत थोड़े व्यक्ति ही वास्तव में क्रांति के जनक होते हैं। वे खोजते हैं कि सत्य क्या है और उस सत्य के अनुसार आचरण करते हैं, परंतु सत्य की खोज के लिए परंपराओं से मुक्ति तो आवश्यक है, जिसका अर्थ है समस्त भयों से मुक्त। सत्य की खोज के लिए ज़रूरी क्या है कि आप परंपराओं से मुक्त हो। परंपराओं से मुक्ति तो आवश्यक है, जिसका अर्थ क्या है, समस्त भयों से मुक्ति, यानी कि समस्त डर, सभी प्रकार के डर से मुक्त हो जाना, तभी इंसान जो है सत्य की खोज कर पाएगा। तो I hope आप लोगों को ये पूरा चैप्टर समझ में आया होगा। ये रहा पूरा भाषण जो कि जे कृष्णमूर्ति के द्वारा दिया गया था। हर एक लाइन को पढ़कर उसी अंदाज में मैं आप लोगों को बता दी और I hope आप लोगों को हर एक पॉइंट समझ में आया होगा। और अंत में एक बार फिर से मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि शिक्षा का अर्थ है जीवन के सत्य से अपने आप को परिचित कराना। जीवन की संपूर्ण प्रक्रिया को समझने में शिक्षा हमारी सहायता करती है। एक स्वतंत्र वातावरण का निर्माण करने में हमारी मदद करती है, जहां ना तो किसी भी प्रकार का कोई भय हो और ना ही किसी प्रकार की परंपरा हम पर थोपा गया हो, ना ही किसी तरह का सिद्धांत, किसी तरह का रोक टोक हम पर हो। इस तरह के स्वतंत्र वातावरण का निर्माण करने में शिक्षा हमारी मदद करती है। शिक्षा का कार्य सिर्फ इतना ही नहीं है कि आप नौकरी ले लो, टॉपर बन जाओ। ये तो जीवन का एक छोटा सा टुकड़ा है, छोटा सा अंग है जिसको हम पूरा जीवन समझ लेते हैं। कोना है जीवन का एक छोटा सा कोना, लेकिन शिक्षा पूरे जीवन की प्रक्रिया को समझने में हमारी सहायता करती है। ये है हमारी शिक्षा, शिक्षा का हमारे ज़िंदगी में महत्व। चलिए, I hope हर एक एक पॉइंट आप लोगों को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूं। और हाँ, अभी तो जे कृष्णमूर्ति यानी कि लेखक के बारे में सारा डिटेल्स हम लोग तो समझे ही नहीं है। अभी इनके बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है, चलिए उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं। ठीक है, अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। अब आइए हम लोग लेखक यानी कि जे कृष्णमूर्ति के बारे में सारा डिटेल समझ लेते हैं। देखिए ये रहा जे कृष्णमूर्ति का इमेज, ठीक है, एकदम उतना साफ तो नहीं आया है लेकिन फिर भी दिख जा रहा है इनका चेहरा, ठीक है। अब आइए समझते हैं। देखिए इनका जन्म हुआ था 12 मई अठारह सौ पंचानवे ईस्वी को। कहाँ पर? तो मदनपल्ली चित्तूर आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश के चित्तूर के मदनपल्ली नाम के कोई स्थान था, वहाँ पर 12 मई अठारह सौ पंचानवे को जे कृष्णमूर्ति का जन्म हुआ। निधन की बात कर ले तो 17 फरवरी 1986 को कहाँ पर? तो ओजई कैलिफोर्निया में इनका निधन यानी कि इनकी मौत हो गई, ठीक है। पूरा नाम था इनका जिद्दू कृष्णमूर्ति, इसीलिए इनको क्या बोला जाता था? जे कृष्णमूर्ति, जे फॉर जिद्दू, ठीक है। माता पिता का नाम देख लीजिए, माँ का नाम था संजीवम्मा और पिताजी का नाम था नारायणा जिद्दू।
बचपन की बात कर ले, इनकी बचपन का जो समय था कैसा था, इनकी बचपन मतलब जो है ना कैसे बीती, तो 10 वर्ष की अवस्था में ही माँ की इनकी मृत्यु हो गई थी, माँ की मौत हो गई, 10 साल की ये थे तभी। और स्कूल में शिक्षकों और घर पर पिता के द्वारा बहुत ही पीटे जाते थे और बचपन से ही ये विलक्षण प्रकृति के हो गए थे, बचपन से ही विलक्षण मानसिक अनुभवी हो गए थे ये, क्योंकि घर पर ही पिटाते थे और स्कूल में भी पिटाते थे, दोनों जगह पिटाते थे। विशेष की बात कर ले, मतलब इनमें क्या क्या विशेषता थी, ये किस चीज़ में दिलचस्पी रखते थे, तो देखिए लिखा हुआ है कि मूलतः वक्ता थे ये और आरंभ में कुछ लेखन कार्य किए थे। व्याख्यान के विषय शिक्षा, दर्शन और अध्यात्म से जुड़े होते थे। पारंपरिक पारंपरिक शिक्षा प्रणाली से ये असंतुष्ट थे, मतलब जो पारंपरिक शिक्षा प्रणाली था ना, इससे असंतुष्ट रहा करते थे। संपर्क की बात कर लेते, मतलब कि इनका किन किन लोगों से संपर्क था, तो किशोरावस्था में ही ये सी डब्ल्यू लीडबेटर एवं एनी बेसेंट से संपर्क एवं इनका संरक्षण था। ठीक है, किससे? सी डब्ल्यू लीडबेटर और एनी बेसेंट से इनका संपर्क था। थियोसोफिकल सोसाइटी से ये जुड़े जुड़े रहे थे और लीडबेटर इनमें विश्व शिक्षक का रूप देखते थे। कौन कौन जे कृष्णमूर्ति में विश्व शिक्षक का रूप देखते थे, तो वो थे लीडबेटर। ठीक है, 1938 में ये एडियस हक्सले में हक्सले के संपर्क में आए और कई देशों की यात्राएं की। कृतियाँ की बात कर ले कि ये क्या क्या लिखे, तो the first and last freedom, the only revolution और कृष्णमूर्तिज नेट नोटबुक, ये जो है ना दोनों कृतियाँ किसकी है, जे कृष्णमूर्ति की है, याद रखिएगा। और इसके अतिरिक्त व्याख्यान के कई संग्रह हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी बहुत सारा ये लेखन कार्य किए हैं, लेकिन मेनली यहाँ पर दो दिखाया गया है इनकी कृति, एक तो the first and last freedom और दूसरा है द ओनली रिवॉल्यूशन और कृष्णमूर्ति कृष्णमूर्तिज नोटबुक। ये दोनों याद रखना है, इंपॉर्टेंट है।
तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है ट्वेल्थ क्लास के हिंदी का जो चैप्टर नंबर थर्टीन है, शिक्षा नाम का चैप्टर पूर्ण रूप से कंप्लीट। गद्यखंड का ये लास्ट चैप्टर था, यानी कि पूरा गद्यखंड आप लोग का कंप्लीट हो गया। चैप्टर वन से आप लोग पढ़े होंगे, ये लास्ट चैप्टर है। अगर पूरा कंप्लीट हो गया तो फिर से आप लोग रिवाइज कर लीजिए चैप्टर वन टू थ्री करके, ताकि सारा हर चैप्टर का कॉन्टेंट आप लोग के माइंड में रिवाइज हो जाए और ताज़ा हो जाए। इस तरह लॉन्ग टाइम आप लोग के माइंड में याद रहेगा चीज़ें, पूरा चैप्टर का कॉन्टेंट याद रहेगा, क्योंकि आप लोग का अभी एग्जाम बहुत दूर है, मतलब एग्जाम होने में बहुत समय है, तो लॉन्ग टाइम याद रखने का बस एक ही फंडा है कि रिवाइज मारते रहो। तो चैप्टर वन से आप लोग दोबारा रिवाइज कर लीजिएगा ताकि सभी चैप्टर का कंटेंट माइंड में रिवाइज हो जाए, ताज़ा हो जाए। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर आप लोग शेयर नहीं किए हैं वीडियो को दूसरों के पास तो फटाफट शेयर करें, अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दे, स्टेटस वगैरह लगा दे, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, उनको भी पता चल जाए कि शिक्षा का असल मायने में महत्व क्या है, शिक्षा का असल मायने में अर्थ क्या होता है, वो भी समझ सके। ठीक है, और उसके साथ साथ वीडियो को लाइक कर दे। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर अगर आप लोग नए आए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।